है बिनें नमस्कार दोस्तों आपको स्वागत है हमारे चैनल हल्थ भारत के हमें और आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूं इमली के तो बने रहे हमारे इस चैनल के साथ अगर आप हमारे चैनल पर पहने पार आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ में लगे बैल आइकॉन को प्रेस्ट को ताकि इसी तरह कि स्वास्ते संब्दित जानकारी आपको लगातार मिलती है बहुत कम लोगों को यह पता इसनि इमली एक ऐसा फल है जिसे सुनते के मुझे पानी आने लगता है कोई ऐसा वेक्टिन नहीं होगा जिसे इमली खाना पसंद ना हो अगर आप गोलगप्प्र खाने के शौकिया हो तो आपने इमली का पानी जरूर प्या होगा इमली से बनी हुए चिट्नी में बहुत स इंगली के पानी पीने से आपकी पाचन के लिया मजबूत हो जाती है अगर आपको कई दिनों से अपज हो रहा हो भोजन सही तरीकी से पच नहीं रहा हो तो आप एक ग्लास इंगली का पानी पी देजिए इस से आपके पेत के जलन और कब्र जैसे टिक्कत असानी से बोड़ हो सकती है डाइबिटेस के मरीज्जों के लिए लाप करने दोस्तों डाइबिटेस के रोगयों को इंगली के पानी का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि हमारे ब्लड शुगर लेवल को काफी हथ तक नंतित कर देते हैं इसलिए हो सकता यहां पूरी दिन में एक बार एक ग्लास। का पानी जरूर की कैंसर में असरकारी दोस्तों आप अपने मुटापी से परिशान है और बोत तेजी से अपना वजन कम करना चाहते तो आपके लिए इंगली चहांँ आपका स्वाध बढ़ जाता हैं अपकर आपके शरीर के वजन कम करने में भी, आपके मदद करता है. क्योंकि इमली के पानी में मजुद है, आपके शरी त्लड बनता है, इंजय को बढ़ाने में मदद करता है। इसलिए अपने डाइट में इमली के पानी को जोरूर शामिय होता है। पोड़े पॉंसी से दिलाए गा अगर आप अक्सर होने वाले फोड़े पूंसियों से परिशान हैं तो इसको पूरी तरह से ठीक करने में इम्ली का बीच आपकी मदद कर सकते हैं आपको करना से इतना होगा कि इम्ली के बीच में निम्बू का रस्म लाकर उसके बादे से पीस लेजिए और जहां पर पोड़े पूंसियों वहां पर उसका लेप लगाएं बहुत जल्त आपको रहात में अमेद हैं दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आई होगी मैं फिर म मिलूंगी आपसे आइसी किसी वीज़ो के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड पाएं